हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप हमारे YouTube channel Rajasthani marble statue mart में आप सभी का फिर से स्वागत है। मैं हूं करण जोगी और आज आप सभी के लिए लेकर आया हूं दत्ता जी की मार्बल से बनी हुई मूर्ति। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यह दत्त भगवान की ढाई फीट के अंदर सफ़ेद मार्बल से बनी हुई मूर्ति है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मूर्ति बहुत सुंदर बनी हुई है। अभी इसके अंदर थोड़ा काम बाकी है। जैसे ही काम कंप्लीट हो जाएगा तो मूर्ति और भी अधिक सुंदर लगेगी। उसके अलावा भी इसका लेमिनेशन भी नहीं किया है। लेमिनेशन होने के बाद मूर्ति बहुत ज़्यादा सुंदर आपको लगेगी। यह ढाई फीट में बनी हुई है। यदि आप काम की बात करें तो नीचे देखिए, यहाँ पर दो डॉग इस तरह बने हुए हैं और दो डॉग इस तरह बने हुए हैं जो कि बहुत सुंदर लग रहे हैं। साथ में भगवान के जो वस्त्र हैं वो भी बहुत ही अच्छे से बनाए हुए हैं। आप धोती को देख सकते हैं, बहुत अच्छे से इसमें काम हुआ है। यदि आप गदा को देखते हैं तो बहुत अच्छे से डिज़ाइन हमने गदा में दिया हुआ है। दूसरे हाथ में भगवान दत्तात्रेय जी के हाथ में कमंडल है जो भी बहुत अच्छा लग रहा है। उसके अलावा आप देखिए गाय भी बहुत अच्छी लग रही है। गाय पर भी बहुत अच्छा काम है। आप चेहरा देखिए कितना अच्छा काम मूर्ति में आपको देखने को मिलता है। साथ ही भगवान के जो पेंटिंग का काम है, जो घड़ाई का काम है, जिस तरह से मूर्ति बनी है वो बहुत ही सुंदर और आकर्षक आपको देखने को मिलता है। यह मूर्ति सफ़ेद संगमरमर से बनी हुई है। इसमें हमने अंबाजी के पत्थर का उपयोग किया हुआ है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मूर्ति बहुत सुंदर लग रही है। आप काम देखिए कितने अच्छे से काम हुआ है और अभी तो बाकी इसमें और काम बाकी है। जैसे ही वो काम कंप्लीट हो जाएगा, मूर्ति बहुत ज़्यादा सुंदर और आकर्षक लगेगी। इस तरह की हमारे पास काफ़ी मूर्तियाँ आपको मिल जाती हैं। अलग अलग साइज़ों के हिसाब से मूर्तियाँ मिल जाती हैं। और यदि आपके पास अपना कोई डिज़ाइन हो तो हम उसके आधार पर भी आपको मूर्ति बना करके उपलब्ध करवा देंगे। अलग अलग पत्थर क्वालिटी के हिसाब से अलग अलग प्राइस होती है। अलग अलग डिज़ाइन के हिसाब से अलग अलग आपको जो है प्राइस हमारे पास मिलेगी। यदि आपके पास कोई अपना कोई डिज़ाइन हो, आपने किसी मंदिर में देखा हो, तो यदि आप वो हमें भेजेंगे तो हम वह भी आपको बना करके उपलब्ध करवा देंगे। ज़्यादातर जो हमारे पास मूर्तियां हैं वह ऑर्डर पर बनाई जाती हैं। हम पहले से बनाकर नहीं रखते हैं। पहले से सिर्फ आपको हमारे पास कुछ चुनिंदा सादा डिज़ाइन ही मिलेंगे। उसके अलावा हम ऑल ओवर इंडिया आपको मूर्ति उपलब्ध करवा सकते हैं। ट्रांसपोर्टेशन द्वारा हम मूर्तियां यहाँ से भेज देते हैं। आप देखिए कितना सुंदर और कितना मनमोहक जो है त्रिदेवों का चेहरा लग रहा है। बहुत ही सुंदर जो है मूर्ति लग रही है। अभी तो इनका काम बाकी है। जैसे ही बाकी का काम हो जाएगा मूर्ति और भी सुंदर और आकर्षक आपको लगेगी। सो, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए आपको मूर्ति कैसे लगी। और यदि आपको भी इसी तरह की मार्बल से बनी हुई मूर्तियों की आवश्यकता है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पर कॉल कीजिए, उन पर मैसेजेस कीजिए। Thank you. जय माता दी।